नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel nexttarget को सब्सक्राइब करें। आज हम हिस्ट्री के सम, हिस्ट्री के मुगल वंश से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं। आइए हमारे YouTube channel nexttarget को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाएं। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। मुगल वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? Option A Babur, option B Akbar, option C Aurangzeb, option D उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बाबर। आइए देखते हैं बाबर के बारे में। तो 21 अप्रैल उन 21 अप्रैल 1526 को बाबर ने भारत पर आक्रमण किया था और इब्राहिम लोदी को हराकर उसके बाद भारत में मुगल वंश की स्थापना की और जो कि परगना का शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मुगल वंश का बारूद का पद अर्पण करने वाला तथा युद्ध में टैंक का उपयोग करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? Option A Aurangzeb, option B Babur, option C Jahangir, option D Rana Sanga. तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन बी बाबर। देखते हैं बाबर के बारे में। बाबर ने जिहाद की घोषणा की, बाबर ने जिहाद की घोषणा की तथा गाजी की उपाधि धारण की तथा बाबर को कलंदर भी कहा जाता था और यह मुगल वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राणा सांगा और कृष्ण देवराय इन दोनों हिंदू शासक की जानकारी किस शासक की आत्मकथा से मिलती है? Option A Babur, option B Humayun, option C Shahjahan, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option A Babur. Next question, आइए देखते हैं बाबर के बारे में, जानते हैं क्या है। बाबर की आत्मकथा तुजुक ए बाबरी को तुर्की भाषा में लिखा गया है। इससे ही हिंदू शासक इससे ही हिंदू शासक राणा सांगा और कृष्ण देवराय जो विजयनगर के साम्राज्य के शासक थे उनकी जानकारी मिलती है। हिंदू शासक राणा सांगा और कृष्ण देवराय जो विजयनगर के साम्राज्य के शासक थे उनकी जानकारी मिलती है तुजुक ए बाबरू से, तुजुक ए बाबुरी से, जो कि तुर्की भाषा में लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, खानवा की लड़ाई कब लड़ी गई थी? खानवा की लड़ाई कब लड़ी गई थी? Option A 1526, option B 1527, option C 1528, option D 1529। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 1526, ऑप्शन ए 1526।
अब जानते हैं 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई लड़ी गई तथा 1527 में खानवा की लड़ाई लड़ी गई और 1528 में चंदेरी की लड़ाई लड़ी गई तथा 1529 में घाघरा की लड़ाई लड़ी गई थी। 1526 में पानीपत की लड़ाई, 1527 में खानवा की लड़ाई, 1528 में चंदेरी की लड़ाई और 1529 में घाघरा की लड़ाई लड़ी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने दो बार शासन किया था? निम्न में से किस शासक ने दो बार शासन किया था? ऑप्शन ए हुमायूं ने, ऑप्शन बी कामरान ने, ऑप्शन सी जहांगीर ने, ऑप्शन डी अकबर ने। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option A Humayun. Next question है, निम्नलिखित में से किस शासक ने चौसा की लड़ाई और कन्नौज की लड़ाई लड़ी थी? Option A Humayun, option B Babur, option C Aurangzeb, option D Rana Sanga. यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए हुमायूं। आइए देखते हैं हुमायूं के बारे में। तो हुमायूं ने चौसा की लड़ाई पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ी, शेरशाह हराया, शेरशाह को हराया तथा 1540 में कन्नौज की लड़ाई, इसको बिलग्राम की लड़ाई के नाम से भी जानते हैं। तो ये दोनों लड़ाइयाँ हुमायूं ने लड़ी थी। एक पंद्रह सौ उनतालीस में लड़ी थी जिसे चौसा की लड़ाई कहा गया, और एक 1540 में लड़ी गई जिसे कन्नौज की लड़ाई कहा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी तब भारत में किस शासक का शासन था? जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी तब भारत में किस शासक का शासन था? Option A Babur, option B Akbar, option C Humayun, option D Jahangir. तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अकबर। आइए जानते हैं अकबर के बारे में। तो अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में गुजरात में विजय के बाद, अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में गुजरात में विजय के बाद फतेहपुर सीकरी में फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा का निर्माण किया तथा पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में दीन ए इलाही, पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में दीन ए इलाही एक नए धर्म का प्रचार किया, एक नए धर्म का प्रचार किया जिसको स्वीकार करने वाला एकमात्र हिंदू, जिसको स्वीकार करने वाला एकमात्र हिंदू बीरबल था, जिसका वास्तविक नाम महेश दास था तथा पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में जजिया कर समाप्त कर दिया, जजिया कर समाप्त कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकारियों और सेना को संगठित करने के लिए मनसबधारी अधिकारियों और सेना को संगठित करने के लिए मनसबधारी प्रथा निम्नलिखित में से किस शासक ने शुरू की थी? Option A Akbar, option B Bairam Khan, option C Humayun, option D उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अकबर। यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अकबर। आइए जानते हैं अकबर के बारे में। तो अकबर ने अधिकारियों और सेना को संगठित करने के लिए मनसबधारी प्रथा की शुरुआत की है, जिसको रैंक धारक भी कहते हैं, जिसको रैंक धारक भी कहा जाता है। मनसबधारी प्रथा की शुरुआत की थी और अकबर ने अधिकारी और सेना के संगठित करने के लिए मनसबधारी प्रथा की शुरुआत की थी, जिसे धारक जिसे रैंक धारक भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका मकबरा लाहौर में है? Option A Akbar, option B Babur, option C Jahangir, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी जहांगीर। तो जहांगीर का मकबरा लाहौर में लाहौर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखते हैं जहांगीर के बारे में जानते हैं। तो जहांगीर का मूल नाम क्या था? जहांगीर का मूल नाम सलीम था तथा इसने सिखों के सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव को मृत्युदंड दिया था तथा नौवें गुरु तेग बहादुर को फांसी दी थी मुस्लिम धर्म को न अपनाने पर। सिर्फ मुस्लिम धर्म को न अपनाने पर सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर को एक फांसी की सज़ा सुना दी थी, मृत्यु दंड दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मोती मस्जिद का निर्माण आगरा में किसने करवाया था? निम्न में से मोती मस्जिद का निर्माण आगरा में किसने करवाया था? Option A Aurangzeb, option B Shahjahan, option C Humayun, option D Akbar. तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हुमायूं। सॉरी, निम्नलिखित में से मोती मस्जिद का निर्माण आगरा में किसने करवाया था? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन बी शाहजहां। यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन बी शाहजहां। औरंगजेब ने मोती मस्जिद का निर्माण दिल्ली में तथा शाहजहां ने मोती मस्जिद का निर्माण आगरा में करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस राजपूत का नाम बताइए जिसने बाबर से हराने बाबर से हारने से पहले खानवा की लड़ाई बहादुरी से लड़ी थी। उस राजपूत का नाम बताइए जिसने बाबर से पहले बाबर से हारने से पहले खानवा की लड़ाई बहादुरी से लड़ी थी। Option A Rana Man Singh, option B Rana Jai Singh, option C Rana Sanga, option D उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option C Rana Sanga. Next question है, बाबर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया था? बाबर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया था? Option A 1530, option B 1520, option C 1526, option D इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 1526। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबर की आत्मकथा, बाबर की आत्मकथा जैसे तुजुक ए बाबरी कहा जाता है, किस भाषा में लिखा गया है? ऑप्शन ए अरबी, ऑप्शन बी फारसी, ऑप्शन सी तुर्की, ऑप्शन डी उर्दू। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी तुर्की। अब देखते हैं तुर्की के बारे में। तो बाबर ने इसे तुर्की भाषा में लिखा था। मुगल साम्राज्य के अधिकारी बैरम खान, खान ए खानन के पुत्र अब्दुर रहीम खान ए खानन के ने फारसी में इसका अनुवाद किया था। तो बाबर ने इसे तुर्की भाषा में लिखा था। बाबर ने इसे तुर्की भाषा में लिखा था। मुगल साम्राज्य के अधिकारी बैरम खान, खान ए खानन के पुत्र अब्दुर रहीम खान ए खानन ने फारसी भाषा में इसका अनुवाद किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1525 में जब बाबर ने भारत पर आक्रमण किया तब हुमायूं कहाँ का गवर्नर था? तो 1525 ईस्वी में, 1525 ईस्वी में बाबर ने भारत पर आक्रमण किया तब हुमायूं कहाँ का गवर्नर था? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा option C Badakhshan, option C Badakhshan. Next question है, हुमायूं का जन्म कब हुआ था? हुमायूं का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन ए 1508, ऑप्शन बी 1608, ऑप्शन सी 1708, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 1508 ईस्वी में। ऑप्शन ए 1508 ईस्वी में हुमायूं का जन्म हुआ था। आइए जानते हैं हुमायूं के बारे में। तो हुमायूं का जन्म 17 मार्च 1508 को मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर और उनकी पत्नी माहम बेगम के मुगल साम्राज्य काबुल में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं नामा किसने लिखा था? हुमायूं, हुमायूं नामा किसने लिखा था? Option A Humayun, option B Akbar, option C है अबुल फजल, ऑप्शन डी है गुलबदन बेगम। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन डी गुलबदन बेगम। यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन डी गुलबदन बेगम। अब देखते हैं गुलबदन बेगम कौन थी। तो हुमायूं नामा को हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम ने लिखा। गुलबदन बेगम जह-, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर की बेटी थी। तो हुमायूं नामा को हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम ने लिखा था तथा गुलबदन बेगम जहर-, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर की बेटी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से मुगल राजा की, निम्नलिखित में से किस मुगल राजा की सीढ़ी से अचानक गिरने से मृत्यु हो गई थी? Option A Babur, option B Akbar, option C Jahangir, option D Humayun. तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हुमायूं।
तो सीढ़ी से अचानक गिरने के कारण हुमायूं की मृत्यु हो गई थी। तो मुगल सम्राट हुमायूं की मृत्यु 1526 ईस्वी में दिल्ली में उसके गिर दिल्ली में उसके किले में उसके पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के बाद हुई थी। यह लेन पुल ने कहा था। तो मुगल सम्राट हुमायूं की मृत्यु 1526 ईस्वी में दिल्ली में उसके किले में उसके पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के बाद हुई थी और यह लेनपुल ने बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्वालियर का शासक कोहिनूर हीरा किस मुगल बादशाह को दिया था? ग्वालियर का शासक कोहिनूर ने कोहिनूर हीरा को किस मुगल शासक को दिया था? Option A Akbar, option B Jahangir, option C Humayun, option D इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हुमायूं। तो ग्वालियर के शासक से कोहिनूर हीरा प्राप्त करने वाला हुमायूं दूसरे मुगल सम्राट और बाबर का पुत्र था। तो ग्वालियर के शासक से कोहिनूर कोहिनूर हीरा प्राप्त करने वाला हुमायूं दूसरे मुगल सम्राट और बाबर का पुत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर बाबर की मृत्यु हुई थी? Option A Agra, option B Kabul, option C Delhi, option D इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए आगरा। तो बाबर की मृत्यु आगरा में हुई थी। किस मुगल शासक ने पंद्रह साल बाद अपने राज्य को वापस लिया था? Option A Babur, option B Akbar, option C Jahangir, option D Humayun. तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हुमायूं। तो हुमायूं ने मुगल शासक हुमायूं ने मुगल शासक के पंद्रह साल बाद अपने राज्य को वापस लिया था। अब देखते हैं हुमायूं के बारे में। तो हुमायूं ने लगभग एक दशक तक भारत पर शासन किया, लेकिन अफगान शासक शेरशाह सूरी द्वारा उसे हटा दिया गया। अपनी हार के बाद हुमायूं लगभग पंद्रह वर्षों तक भटकता रहा। तो हुमायूं ने लगभग एक दशक तक भारत पर शासन किया, लेकिन अफगान शासक शेरशाह सूरी द्वारा उसे हटा दिया गया। अपनी हार के बाद हुमायूं लगभग पंद्रह वर्षों तक भटकता रहा। इन सभी क्वेश्चनों के आंसर नीचे दिए हुए हैं। यदि हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल nexttarget को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन दबाएं। तो दोस्तों, हम आपको एक बात और बताना चाहते हैं, इन क्वेश्चनों को लिखें, बार-बार कॉपी पर लिखें और लिखने के बाद वीडियो को बार-बार देखें, रोक रोक कर देखें ताकि क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ में आए। और हम पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां जाकर के आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं।